नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का अपने YouTube channel VIDYARTHI PARIVAR में स्वागत है। आज की इस कड़ी के अंतर्गत यूपी बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023 के अंतर्गत जो आपका परीक्षा होगी उसका एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होगा उस पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको सारी जानकारियाँ मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा जो आज ये प्रवेश परीक्षा का प्रारूप या एग्ज़ाम पैटर्न है। तो सबसे पहले आप देखिएगा, आपका जो परीक्षा होगी यानी वो आपके दो पेपर होंगे। पहला तो आपका दो पेपर होगा, साथ ही साथ इसमें माइनस मार्किंग भी होगा, वन थर्ड माइनस मार्किंग होगा और ये ऑफलाइन माध्यम में, ठीक है, ऑफलाइन माध्यम में आपका ओएमआर सीट पर होगा। इतनी बात आप पहले याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है, प्रवेश परीक्षा के दोनों प्रश्न पत्र वस्तुनिष्ठ प्रकार प्रश्न पर आधारित होंगे, अर्थात ऑब्जेक्टिव माध्यम में होंगे। पिछले वर्षों की तरह ही इस वर्ष भी आपका नकारात्मक अंक अर्थात माइनस मार्किंग भी होगा। प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको दो अंक दिए जाएंगे और गलत उत्तर पर आपको, ठीक है, एक बटे तीन अर्थात तीन में से एक आपका क्या हो जाएगा, कट जाएगा। अगर आपने तीन क्वेश्चन तीन क्वेश्चन आपने, ठीक है, यहाँ गलत किया तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ आपने ऑटोमेटिक जो सही किया आपने कट जाएगा। इस प्रकार आपके माइनस मार्किंग निर्धारित होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा जो एग्जाम पैटर्न है। तो सबसे पहले देखिएगा आपका प्रवेश परीक्षा जो होगी उसमें आपके कुल दो पेपर होंगे। कितने पेपर होंगे? दो पेपर। पहला पेपर होगा और दूसरा पेपर होगा, आपका दो खंड पेपर में होंगे। तो पहला पेपर पहला पेपर देखिएगा आप सबके लिए अनिवार्य पेपर है। जो खंड आ, आ है वो सभी के लिए अनिवार्य है। इस पर आपको एक वीडियो दिया जा रहा है जो आपका सामान्य ज्ञान पर आधारित है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करिए, सामान्य ज्ञान पर आधारित है, उसको आप प्रतिदिन देखिए। उसमें आपको प्रैक्टिस सेट दिया दिया जा रहा है, उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले देखिएगा आपका जो प्रश्न पत्र पहला पहला पेपर है, जो फर्स्ट पेपर है, उसमें आपको दो चीज़ें पूछी जाएंगी। एक पहली चीज़ पूछी जाएगी सामान्य ज्ञान के अंतर्गत कुल पचास प्रश्न होंगे और इसके दो अंक निर्धारित हैं तो कुल आपके सौ अंक मिलेंगे। साथ ही साथ आपका इसमें भाषा दिया गया है, तो भाषा दो है आपका, एक तो हिंदी है और एक अंग्रेजी। इनमें से दो में से एक पेपर आपको देना है, चाहे आप हिंदी में हिंदी दीजिए और चाहे इंग्लिश दीजिए। ये याद रखिएगा, आप लैंग्वेज के लैंग्वेज में जो आप पहले पेपर में चॉइस करेंगे दो में से एक ही आपको चॉइस करना है। इसमें भी आपको कुल पचास क्वेश्चन होंगे, तो टोटल पहले पेपर में आपको सौ सौ प्रश्न होंगे जिसका अंक होगा दो सौ, अर्थात एक प्रश्न का आपका दो नंबर मिलेगा। आगे चलते हैं, आपका जो दूसरा पेपर है इसमें देखिए, पहला पेपर में जाने से पहले देख लीजिए साफ साफ लिखा है कि खंड आ सभी के लिए अनिवार्य है और खंड बा में जो आपका खंड बा है उसमें आपका भाषा आधारित है, उसमें से केवल एक भाषा का ही आपको चयन करना है। तो ये ये आपका पहला पेपर सभी के लिए अनिवार्य है। अब दूसरे पेपर की बात करते हैं, इसका जो समय निर्धारित वो तीन घंटे का है, अर्थात जो आपका पहला पेपर होगा यानी कि हम इसको आ ले लेते हैं, पेपर आ आ ले सकते हैं या पेपर आपका प्रश्न पत्र एक ले, प्रथम ले सकते हैं। तो जो पहला पेपर है आपका वो आपका कितने घंटे का होगा? तीन घंटे का होगा, जिसमें आपसे कुल कितने प्रश्न पूछे जाएंगे?
कुल आपसे सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है, सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक। पचास क्वेश्चन आपका जीएस से होगा और पचास क्वेश्चन आपका हिंदी से होगा, तो आपका टोटल जो अंक मिलेंगे वो दो सौ मिलेंगे, ठीक। एक क्वेश्चन का आपका दो नंबर का मिलेगा। अब बात करते हैं दूसरे पेपर में, जो आपका दूसरा पेपर होगा, यहाँ पर आपको विशेष ध्यान रखना है। जो आपका सेकंड पेपर होगा, सेकंड मीटिंग होगा, ये आपका भी, ये आपका तीन घंटे का होगा। इसमें आपसे क्या पूछा जाएगा, तो पहला इसमें भी खंड आपका ए और बी के रूप में बटा हुआ है। तो इसमें भी आप देखिए जो दूसरा पेपर है, इसमें खंड आप सबके लिए क्या है, अनिवार्य है, जो आपका सामान्य अभिरुचि परीक्षण अर्थात जो जनरल एप्टीट्यूड आते हैं, रीजनिंग वगैरह टाइप के क्वेश्चन, ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। बहुत ही सामान्य तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, आप बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार करिए। आशा करते हैं आप सभी मेहनत करेंगे तो आप सभी को गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, अच्छे खासे अंक आप प्राप्त कर लेंगे। बस आपको क्या करना है, अभ्यास की ज़रूरत है और थोड़ा थो, आप मान लीजिए थोड़ा सा प्रयास की ज़रूरत है, तो वही प्रयास आपको क्या करेगी, सफलता दिलाएगी। क्या जाता है, कर्मण्येवाधिके मा फलेषु कदाचन, आपका कर्म है करना, फल ईश्वर का देना है, अर्थात हमारा जो कर्म होगा हमें फल जरूर अवश्य मिलेगा, इसलिए आप सभी कर्म करना शुरू कर दीजिए। तो यहाँ पे प्रिय विद्यार्थियों, आपका जो सेकंड पेपर के अंतर्गत आपका सामान्य अभिरुचि अर्थात जो जनरल एप्टीट्यूड है, उसमें भी प्रश्न आपको पचास पूछे जाएंगे। और सेकंड पेपर जो इसमें आपका खंड बा है उस, उसको याद रखिएगा, ये आपका विषय निर्धारित है, ये आपका विषय पर बनेगा। तो आपका स्ट्रीम अर्थात वर्ग में आधारित आपका तीन वर्ग आता है। एक आपका कला वर्ग, जो आर्ट साइड बच्चे पढ़ते हैं वो कला वर्ग अर्थात मानविकी वर्ग कहलाते हैं। जो विज्ञान वर्ग पढ़ते हैं साइंस साइड, वो साइंस विज्ञान वर्ग कहलाते हैं। और जो आपका इकोनॉमिक्स वर्ग में पढ़ते हैं वो वाणिज्य वर्ग कहलाते हैं। और एग्रीकल्चर वाले बच्चे आपके कृषि क्षेत्र के कहलाते हैं। तो आप सभी यदि बीए किए हैं तो आप कला वर्ग में जाएंगे, अगर आपने बीएससी किया है तो आप किस में जाएंगे, विज्ञान वर्ग में जाएंगे। ऐसे ही आपको डिसाइड किया जाएगा। तो आपका जो सेकंड पेपर है, सेकंड पेपर में सेकंड पेपर में जो बी भाग है अर्थात जो खंड बा है, उसमें आपको विशेष ध्यान रखना है। उसमें आपको क्या किया जाएगा, देखिए यहाँ पे दिया साफ साफ, खंड आ आपके सबके लिए अनिवार्य है यानी जनरल एप्टीट्यूड, और आपका खंड बा जो है उसमें चार चार विषय दिए गए हैं। चार में से केवल आपको अपना ही विषय पे का प्रश्न का उत्तर हल करना है। वो पेपर आपको पूरे पेपर में चारों चारों विषय दिए रहेगा, तो उसमें आपको क्या करना है, चार में से आपको जो विषय होगा उसी प्रश्न का उसी का उत्तर दीजिएगा आप। तो यहाँ पर आप याद रखिएगा कि आपसे जो भी प्रश्न पूछा जाएगा विषय आधारित, वो सभी आपके क्या होंगे, स्नातक स्तर पर आधारित होंगे। याद रखिएगा वे आपके स्नातक स्तर पर आधारित प्रश्न होंगे। बहुत ही डिफ़िकल्टी और अच्छे प्रश्न रहते हैं, तो बहुत आसान तरीके से भी रहते हैं, बहुत सामान्य तरीके से भी रहते हैं। जैसे यानी एग्जाम्पल के तौर पे हम ले सकते हैं कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन भाग लेता है, या मान लीजिए भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था, या मान लीजिए आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है इकोनॉमिक्स के अंतर्गत विंग्स ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है, या मान लीजिए कुछ भारत सरकार द्वारा योजनाएं जो संचालित की जाती हैं, ऐसे बहुत सारे प्रश्न हैं जिस पर आपसे डिस्कस वीडियो में किया गया है सामान्य ज्ञान के आधारित पर। अगर आप चाहते हैं तो आप अपना विषय कमेंट बॉक्स में दीजिए, तो उस पर आपको एक डिटेल वीडियो तैयार करके दे दिया जाएगा। तो ये ये प्रिय विद्यार्थियों आप ध्यान रखिए कि आपका आपका जो पेपर है वो आपका पेपर जो आपका बीएड का होगा वो दो पेपर होगा। कितने पेपर होगा? दो पेपर होगा। एक पेपर आपका एक पेपर आपका पहला पेपर जो होगा उसमें सामान्य ज्ञान और भाषा आधारित होगा, जो सभी के लिए, चाहे आप साइंस वर्ग हो, आ, आप चाहे विज्ञान वर्ग से हो, या मान लीजिए आप वाणिज्य वर्ग से होंगे या कृषि वर्ग से, चारों में से जो भी होंगे वो पहला पेपर सबके लिए अनिवार्य होगा। और दूसरे पेपर में जो दूसरा पहला भाग होगा वो भी सबके लिए अनिवार्य होगा, मगर जो दूसरा भाग होगा वो विषय आधारित होगा, वे आपका जो विषय है उसी आधारित प्रश्न आपको दिए जाएंगे। जैसे आपका जो कला वर्ग है उसमें सामाजिक विज्ञान से प्रश्न बनते हैं, तो सामाजिक विज्ञान में आपके सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आपका जो सामाजिक विज्ञान में चार विषय आते हैं। आपका एक आता है इतिहास आता है, एक आपका आता है पॉलिटिकल साइंस आता है, एक आपका इकोनॉमिक्स आता है और एक ज्योग्राफी आता है। तो आप याद रखिएगा पच्चीस पच्चीस प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, तो कुल आपके पचास प्रश्न हो ही जाते हैं। सॉरी, यहाँ पे पचास नहीं होगा आपका पच्चीस। मान लीजिए हम यहाँ पे कुछ अकॉर्डिंग आपसे जो अब उसमें जो एग्ज़ाम में आप जो पेपर खोलते हैं तो उसमें जो भी नियम रहता है उसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर जो ये नहीं दिया गया है कि, कि किस विषय से कितने प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, तो टोटल यहाँ पे आपसे जो सामाजिक विज्ञान है कला वर्ग से आपके कुल पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। उसमें कम ज़्यादा भी हो सकता है, यानी इतिहास से कुछ ज़्यादा हो सकते हैं, पॉलिटिकल साइंस से कुछ हो सकते हैं, मगर सामाजिक विज्ञान के अंदर चारों विषय से प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो आपको चारों विषय से उत्तर देना है, यह भी याद रखना है। तो वहाँ पे जो हो सकता है प्रारूप कुछ थोड़ा सा परिवर्तन किया गया हो, उसमें भी आप ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा आप पेपर को दे देने से पहले कुछ इंस्ट्रक्शन वहाँ भी पढ़ लीजिए। कभी कदार क्या होता है, नई नई जानकारियाँ होती हैं, वे बोर्ड द्वारा निर्धारित बाद में दी जाती हैं, तो इसको भी आप विशेष ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर आपको आज वीडियो में आपका जो परीक्षा का प्रारूप है वो आपको समझा दिया गया है। अगर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो आप कमेंट बॉक्स में दीजिए, आपकी समस्या का निराकरण कर दिया जाएगा। तो चलिए प्रिय विद्यार्थियों, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।